साथियों नमस्कार, मैं प्रमोद कुमार आपका स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। किसान दोस्तों, आज मैं आपको ट्रेंच विधि गन्ना बुवाई की सारी जानकारी दूंगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना। तो सबसे पहले उन किसान साथियों से अनुरोध है जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि तब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। साथ में वीडियो को लाइक अवश्य करें। तो दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे सिंगल आंख के टुकड़ों से हमने अपने खेत में ट्रेंच विधि गन्ने की बुवाई करा दी है। और साथियों, आपको बताना चाहूँगा आंख से आंख की दूरी 14 इंच के आसपास रखी गई है। कोई पोरी की लंबाई अधिक होती है, किसी की कम होती है, तो इसलिए आपको मैं दिखाना भी चाहूँगा। दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे सारी ही पोरियों की आंखें ऊपर की तरफ हैं। और साथ में किसान दोस्तों, आपको ये भी बताऊंगा हमने अपने इस खेत में कितनी मात्रा में खाद का प्रयोग किया है। तो किसान भाइयों, ये हमारा चार एकड़ का खेत है जिसमें हम दो कट्टे डीएपी के और दो कट्टे यूरिया के नालियों में डालेंगे। इन दोनों ही खाद के साथ हमने क्या मिलाया है ये आपको मेरी इससे पहले की वीडियो में देखने को मिलेगा, उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हो। तो साथियों, जैसा कि आप देख पा रहे हो, कुछ इस प्रकार हमने अपने बीज को तैयार कराया है। किसान भाइयों, नीचे की चार पांच पोरियों का गन्ना हमने अलग निकलवा दिया है, जैसा कि साथियों आप वीडियो के माध्यम से देख पा रहे होगे। अगर आप किसी भी विधि से गन्ने की बुवाई करते हो तो किसान भाइयों, ये विशेष करके ध्यान रखना है, नीचे की लगभग चार पांच पोरियां आपको अलग करनी होंगी, उससे ऊपर के गन्ने की ही आपको अपने खेत में बुवाई करनी है। साथ में दोस्तों, आपको इस चीज़ का विशेष करके ध्यान रखना होगा, गन्ने की पत्तियां हाथ से ही हटाएं, दरांती का प्रयोग सिर्फ गन्ना को ऊपर से काटने के लिए करें। बहुत से आपने देखे होंगे किसान दोस्तों, ठेकेदार ऐसे होते हैं, गन्ने का बीज तैयार करते समय पत्तियां दरांती से ही हटाते हैं। साथ में किसान दोस्तों, आपको किसी अच्छे फंजीसाइड से अपने बीज को ट्रीट अवश्य करना है, उसी के बाद अपने खेत में गन्ने की बुवाई करें। चाहे आप किसी भी विधि द्वारा अपने खेत में बुवाई करें, साधारण विधि से, रिंग पिट विधि से, या दोस्तों ट्रेंच गन्ने की बुवाई करें।
आपका कोई सा भी बीज हो, चाहे जीरो दो सौ अड़तीस हो या कोई भी नया बीज हो, किसान दोस्तों टीट अवश्य करें। किसान दोस्तों, अब मैं आपको दिखाऊंगा किस प्रकार गन्ने के टुकड़ों पर मिट्टी की जा रही है। तो दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे बहुत थोड़ी थोड़ी ही मिट्टी हम अपने गन्ने के टुकड़ों पर करा रहे हैं। और दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा सारे ही गन्नों के टुकड़ों की जो आँखें वो ऊपर की तरफ करके रखी गई हैं। और दोस्तों, जो भी गन्ने की आंख खराब है उसको अलग रख दिया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। दोस्तों, अब मैं आपको दिखाऊंगा गन्ने की पोरी के ऊपर कितनी मिट्टी की जा रही है। तो किसान दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हो बहुत कम मिट्टी ऊपर से दी जा रही है। लगभग दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, जैसा कि आप देख पा रहे हो एक आंगुल मिट्टी ही दी जा रही है। तो किसान दोस्तों, अब मैं आपको दिखाता हूँ बुवाई के बाद किस प्रकार ट्रेंच गन्ने में सिंचाई की जाती है। तो जैसा कि साथियों आप देख पा रहे होंगे कि हमने अपने खेत में कितना पानी दिया है। तो किसान दोस्तों, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। जैसा कि साथियों आप देख पा रहे होंगे ऊपर तक हमने पानी नहीं भरा है, अपने खेत में बहुत हल्का पानी दिया है। वहीं किसान साथियों, आपको बताना चाहूँगा, अगर आप अपने ट्रेंच विधि गन्ने में सहफसली में दूसरी फसल लेना चाहते हैं तो आपको थोड़ा और अधिक पानी देना होगा। और साथियों, जैसा कि आप देख सकते हो हमने साइडों में दो बेड तैयार किए हैं, जिससे कि तीन नालियां बनके हमारी तैयार हो चुकी हैं। और साथियों, इनमें भी हमने साइड के कूड़ों में भी तीनों में ही बुवाई कराई है, ताकि किसान दोस्तों जहां पर भी हमारा गन्ना नहीं उगेगा यहां से उखाड़ के हम उसको उसकी जगह लगा देंगे। और साथियों, आपको मैं दिखाना चाहूँगा कुछ इस प्रकार से नालियों की सामने की मिट्टी भी आपको निकालनी होगी, ताकि अच्छे से सभी नालियों में बराबर पानी जा सके। और किसान दोस्तों, अब मैं आपको दूसरी साइड से भी दिखाऊंगा, आपको दोनों ही साइडों से मिट्टी निकालनी होगी। तो किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे अब मैं आपको दूसरी साइड लेके आ गया हूं। तो किसान दोस्तों, दूसरी साइड से पानी आ रहा है और भाइयों, जिस नाली में पहले आ गया है उसमें से दूसरी नाली में को भी पानी निकल के चल दिया है। किसान दोस्तों, आपको दोनों ही तरफ से नालियों के जो मुंह पे मिट्टी आ जाती है वो निकालनी होंगी। कुछ इस प्रकार आपको अपने ट्रेंच गन्ने में ये विशेष करके तैयारी करनी होगी, क्योंकि किसान दोस्तों बहुत से किसान सिर्फ जिस तरफ से पानी देते हैं उसी तरफ की मिट्टी निकालते हैं, दूसरी तरफ की नहीं निकालते। और भाइयों, इस खेत को हमने कल भर दिया था, आप देख पा रहे होगे।
अब किसान दोस्तों आपको दिखाऊंगा मैं पिछली दफ़ा हमसे क्या कमी हुई थी अपने ट्रेंच विधि गन्ने में। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप देख पा रहे हो, हमारे खेत में जगह जगह बहुत बहुत गैप है किसान दोस्तों, इसीलिए हमने अब के साइड में जो तिरछे कूड़ होते हैं किसान दोस्तों, उन तीनों ही कूड़ों की बुवाई इसीलिए की गई है ताकि तब भी अगर कहीं गैप रहता है तो उनमें से उखाड़ के उसकी पूर्ति की जा सके, ताकि ये गैप अगली बार को हमारे खेत में बिल्कुल भी देखने को ना मिले, जिससे किसान दोस्तों अगली बार हमारी पैदावार और बढ़ जाएगी। और दोस्तों आपको साथ में ये और बताना चाहूँगा, हमने अपने इस खेत में दो लाइन fagwada vidhi की बोई हैं, उसको मैं किसी अगली नई वीडियो में दिखाऊंगा। उन दो लाइनों को प्रैक्टिकल के रूप में बोया गया है ताकि किसान दोस्तों ये पता चल सके कि खड़ी गुल्ली द्वारा अगर फरवरी या मार्च में बुआई की जाती है तो वो विधि कितनी कामयाब होती है। तो किसान दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, दूसरे साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और उन साथियों से फिर से निवेदन है जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी को ऑल पर सेलेक्ट।